दोस्तों, पाँच लाख का इनामी बदमाश विकास दुबे, जो कानपुर के आठ पुलिस वालों की हत्या कर फरार था, उसे यूपी के STF टीम ने उज्जैन शहर से गिरफ्तार किया। STF की टीम विकास को सड़क के रास्ते से उज्जैन से कानपुर ले जा रही थी, जिसके दौरान काफिले की गाड़ी पलट गई और विकास हथियार छीनकर भागने की कोशिश करने लगा, जिसके बाद पुलिस ने उसे वहीं ढेर कर दिया। दोस्तों, विकास दुबे एनकाउंटर के बाद राजनीति से लेकर बॉलीवुड इंडस्ट्री तक कई प्रतिक्रियाएं आ रही हैं। फिलहाल दोस्तों, विकास दुबे एनकाउंटर पर बॉलीवुड के कई नामी चेहरों का कैसा रिएक्शन रहा वो जानिए। सबसे पहले दोस्तों taapsee pannu, जिन्होंने ट्विटर पर इस खबर के स्क्रीनशॉट के साथ लिखा है, वाह, हमने तो ये एक्सपेक्ट नहीं किया था। और फिर लोग कहते हैं कि बॉलीवुड स्टोरीज रियलिटी से परे होती है। वहीं दोस्तों दूसरी एक्ट्रेस ऋचा चड्ढा लिखती हैं, शायद अब कोई नहीं कहेगा कि फिल्में बहुत काल्पनिक होती हैं, ये कुछ ज़्यादा फिल्मी नहीं। वहीं दोस्तों मशहूर फिल्म मेकर विवेक अग्निहोत्री लिखते हैं, विकास दुबे के एनकाउंटर से ये साबित हो जाता है कि पुलिस और प्रशासन का भरोसा न्यायतंत्र या कहें कि दोस्तों जुडिशरी से उठ चुका है, क्योंकि न्यायतंत्र बहुत धीमा है। इसलिए हम लोगों ने अपना ही एक पर्सनल जस्टिस सिस्टम बना लिया है, जिस पर डकैट्स, नक्सल, गैंगस्टर और अब तो पुलिस भी विश्वास करने लगी है। दोस्तों आपको यह भी बता दें कि जिस तरीके से विकास दुबे का एनकाउंटर हुआ पुलिस के द्वारा, उसे जानने के बाद सोशल मीडिया पर अचानक rohit shetty की चर्चाएं शुरू हो गई। दरअसल दोस्तों rohit shetty की फिल्मों में पुलिस और गुंडों के बीच एक्शन सीक्वेंस दिखाया जाता है। इतना नहीं, रोहित की फिल्मों में एनकाउंटर्स भी होते हैं। ऐसे में विकास दुबे के एनकाउंटर को rohit shetty की फिल्मों से जोड़कर देखा जा रहा है। लोगों का कहना है कि rohit shetty की फिल्मों की तरह ही एनकाउंटर और गाड़ी पलटने के सीन को अंजाम दिया गया, जिसे लेकर अब लोग rohit shetty को लेकर कई मीम्स भी शेयर कर रहे हैं दोस्तों, और पूरे घटनाक्रम को rohit shetty की फिल्म के रूप में देख रहे हैं। एक यूजर लिखते हैं, rohit shetty को इसके लिए कॉपीराइट क्लेम करना चाहिए। वहीं एक दूसरे यूजर लिखते हैं दोस्तों, इसे देखकर rohit shetty कहेंगे ये तो मेरी स्क्रिप्ट है। दोस्तों आपको बता दें कि चर्चा इस बात की भी हो रही है कि जब विकास दुबे को कानपुर लाया जा रहा था तो उसे टाटा सफारी में बैठाया गया था, पर जब सुबह को विकास दुबे की एनकाउंटर की खबर आई तो पता चला कि जो गाड़ी पलटी थी वो थी टाटा टीयूवी 300। यहाँ सवाल दोस्तों ये खड़ा हो गया है कि टाटा से टीयूवी 300 में विकास को क्यों शिफ्ट कराया गया। दूसरा सवाल दोस्तों ये उठाया जा रहा है कि विकास दुबे के शरीर पर कोई भी दाग धब्बे क्यों नहीं थे, क्योंकि दोस्तों जहां एनकाउंटर हुआ था वहां बताया जा रहा था कि काफ़ी बारिश हुई थी और विकास के शरीर पर कीचड़ या मिट्टी के कोई भी दाग धब्बे नहीं दिखाई दिए थे, जबकि वो कीचड़ वाले इलाके से भाग रहा था पर उसके कपड़े बिल्कुल साफ सुथरे थे। तीसरा सवाल जो लोग पूछ रहे हैं वो है गाड़ी के एक्सीडेंट को लेकर। दोस्तों तस्वीरों के आने के बाद लोगों ने ये नोटिस किया कि गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ, गाड़ी पलट भी गई, पर गाड़ी का कोई भी हिस्सा बिखरा हुआ नहीं है, ना ही जमीन पर गाड़ी के पलटने के निशान है और ना ही गाड़ी की हालत उतने बिगड़े हुए नजर आ रहे हैं जैसा पलटने के बाद अक्सर देखा जाता है। चौथा सवाल दोस्तों गोलियों को लेकर पूछा जा रहा है कि विकास को चार गोली मारी गई, एक हाथ पर, तीन सीने पर। पर दोस्तों लोगों को ये समझ नहीं आ रहा है कि जब विकास भाग रहा था तो उसके पीठ पर गोली क्यों नहीं लगी, सीने पर गोली कैसे लग गई पुलिस से भागते वक्त? और दोस्तों सबसे बड़ा सवाल आप लोगों ने ही हमारे वीडियो में पूछा कि कई अपराधियों को बचाने के लिए एक अपराधी को मार दिया गया। दोस्तों ये काफ़ी अच्छा सवाल है, काफ़ी दिलचस्प है। दोस्तों आपके सारे कमेंट्स पढ़ते हैं, आपकी राय दोस्तों हमारे लिए काफ़ी ज़रूरी है, इसलिए दोस्तों आप अपनी राय हमेशा कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखा करें। दोस्तों सोशल मीडिया में चल रहे इन सवालों पर आपकी क्या राय है दोस्तों कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर बताएं। हमारे channel The HFF Adda को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन जरूर दबा ले। इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए दोस्तों आपका शुक्रिया।